नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा देसी नुस्खा बताने वाला हूं जिससे कि आप अपना पुराने से पुराना दाद खाज खुजली जड़ से ठीक कर पाएंगे। जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं दाद खाज खुजली से, बहुत सी दवाइयाँ करा चुके हैं और सही नहीं हो रहा है, तो मैं आप आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूं जिससे कि आप अपने दाद खाज खुजली को ज़िंदगी भर के लिए सही कर पाओगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राज वर्मा और आप देख रहे हैं desiilajhaina चैनल को। तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में घंटी वाला निशान होगा उसे भी दबा दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन आते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको चाहिए क्या? एक तो चाहिए आपको देसी नीम। देसी नीम दोस्तों कहीं भी आपको मिल जाएगी, किसी के घर में लगी रहती है, तो उसके पत्ते चाहिए आपको, ठीक है। और दूसरी चीज़ चाहिए आपको ये आक। आक का पौधा दोस्तों कहीं भी आपको सूखी जगह पर, बंजर ज़मीन पर अक्सर दिख ही जाएगा, ठीक है। तो आक का आपको सिरप चाहिए, दूध चाहिए इसका। दोस्तों आक को और भी भाषा में कई नामों से जाना जाता है, मदार भी कहा जाता है इसको, और वैसे यहाँ पर तो हम लोग ज़्यादातर आक ही बोलते हैं, तो मैं भी यही कहूँगा आपके लिए। तो दोस्तों आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, इसका तो आपको दूध चाहिए। ये मैंने थोड़ी देर पहले तोड़ा था तो थोड़ा मुरझा गया है। तो आपने क्या करना है कि जहाँ से आप इसे तोड़ोगे तो वहाँ से इसमें दूध निकलता है। ये देखिए दोस्तों, दूध निकला, तो आपने इसे कटोरी में इकट्ठा कर लेना है, ठीक है। इसके दूध को कटोरी में इकट्ठा कर लेना है और दूसरी कटोरी में आपको आ, क्या करना है, नीम के पत्तों को अच्छे से पीस लेना है और पीस के उसको उसका जूस निकाल लेना है, पीस के उसका रस निकाल लेना है अलग कटोरी में। फिर दोनों को मिक्स कर देना है, इसके दूध को और इसके जूस को। दोस्तों इस जो मिश्रण बन जाएगा दोनों का मिक्स करके, उसको आपने बड़ी ही सावधानी से लगाना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो आंख में चला जाए कि गलती से, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको बिल्कुल आराम से लगाना है और दाद वाली जगह पर इस प्रकार से लगाना है जैसे जिससे कि अच्छे से मतलब अंदर चले जाए ये रस जो मिश्रण होगा बनाया हुआ, वो अच्छे से जो दाद के अंदर है जो उसके कीटाणुओं को मार देगा। ये आक का दूध है और नीम जो पता ही आपको कितनी गुणकारी होती है, कितने इसके फ़ायदे होते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है आपको। दोस्तों इस मिश्रण को रोज़ लगाना है लगातार एक हफ्ते तक, और एक हफ्ते के बाद आपको एक ऐसा रिजल्ट मिलेगा जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे। क्या होगा कि वहाँ की दाद जो होगी, कहीं भी हो दाद, उसे बिल्कुल ये जड़ से साफ कर देगी और आप देखोगे कि आपकी दाद धीरे धीरे बिल्कुल जड़ से सही हो गई है।
और दोस्तों मैं तो यही कहना चाहूँगा कि इस नुस्खे को आप लगातार तीन महीने तक इस्तेमाल कीजिए। लेकिन दोस्तों सुनिए, आपने सिर्फ एक हफ्ते लगाना है एक महीने में, फिर उसके बाद अगले महीने में फिर एक हफ्ते और उसके अगले महीने में फिर एक हफ्ते, जिससे उससे क्या हुआ कि दोस्तों जितने भी कीटाणु अगर अंदर भी होंगे जो बार बार जिंदा हो जाते हैं, उसे ये बिल्कुल जड़ से ठीक कर देगी, उसका नामो निशान मिटा देगी और उस जगह को बिल्कुल साफ कर देगी, कोई कोई भी निशान वगैरह नहीं रहेगा। और दोस्तों एक और बात कहना चाहूँगा कि अगर आपको इसको लगाने से कोई भी प्रॉब्लम होती है, जलन वगैरह होती है या कोई वहाँ पर दाग पड़ता है या कुछ भी प्रॉब्लम होती है इसको लगाने से, तो आप इसे तुरंत बंद कर दीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए चैनल को, और घंटी वाले निशान को जरूर दबाइए। धन्यवाद।